दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ अंडर 25,000 रुपीज ने कौन सी बेस्ट टीबीज होने वाली हैं क्योंकि आपको पता हिए कि मार्केट में इतने सारे ब्रैंड्स आ गया है और इतना अधा कॉम्पिटिशन हो गया है कि एक सही डिसिजन लेना इतना असान नहीं है क्योंकि हर एक ब्रैंड की अपनी एक खासियत होती है तो मैं आपके लिए ये वीडियो लेके आगे हूँ अगर आपका भी बजट अंडर 25,000 रुपीस है आपको एक अच्छी स्मार्ट टीबी चाहिए तो इस वीडियो को आप पूरा देखिए क्योंकि आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा और आप सही डिसिजन ले पाओगे दोस्तों मैं आपको बता दू कि मैंने छोटा सा क्रिटेरिया बनाया हुए इन सभी टीबीस को लेके जो आपको उन सभी टीबीस में देखने को मिल जाएगा अगर बात करेंए डिस्पले की तो मिनिममम आपको 43 इंच की डिस्पले देखने को मिल जाएगी फुल-हडी वाली और कुछ टीबीस है जो 4K के साथ में भी आपको मिल जाएगी operating system की बात करें तो आपको Android पर ये सभी TV's run करेंगी तो इसकी मदद से आप काफी सारे apps को भी install कर पाओगे इन सभी TV's में आपको minimum 20W का speaker मिल जाएगा और अगर इस storage की बात करें तो minimum आपको 1GB RAM मिलेगी 8GB के internal memory होने वाली है और जो price होगी वो under 25,000 रुपीज होने वाली है तो ऐसा दोस्तों आपको मैं बता दूँ कि जितने TV's के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ इनको मैं personally use नहीं किया हूँ ये सभी customer के reviews और rating के हिसाब से मैं सभी TV's को select किया हूँ दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि मैं बहुत ज़्यादा deeply आपको specifications नहीं बताऊँगा बस जो main specifications होते हैं उन्हीं को आपको बताऊँगा अधरवाइस वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी तो list में दोस्तों मेरे जो पहले number पर TV है वो OnePlus की तरप से आने वाली YSeries के 43-inch की TV है जो भी recently launch होई है अगर बात करें इसके resolution की तो इस TV में आपको 1920x1080 pixel का resolution मिल जाता है और ये full HD TV है 4K TV ये दोस्तों नहीं है इस TV में आपको एक अच्छी display मिल जाती है मतलब display के मामले में colors अगरे के मामले में आपको कोई कमी देखने को नहीं मिलेगी आप इस TV को ऐसा monitor भी use कर सकते हो अगर आपको editing अगरा करना है गेम खिलना है तो आप इस TV का use ऐसा monitor भी आप कर सकते हो और इस TV में आपको Android 9 Pie out of the box देखने को मिल जाता है इस TV मापको 20 Watt का speaker देखने को मिल जाएगा और OnePlus के इस TV मापको 1 GB के RAM मिल जाती है 8 GB के internal memory मिल जाती है connectivity ports की बात करें तो आपको हर तरह के जो basic connectivity ports होते हैं वो सभी आपको OnePlus के इस TV में देखने को मिल जाएगे दोस्तों इस TV के कुछ खास बातें भी है कि आपको regular software update मिलता रहेगा जैसे आपको पता है कि OnePlus जो अपने phones में वो TVs में regular software update देता रहता है और ये जो OnePlus की TV है दोस्तों ये mobile friendly है आप mobile से काफी सारे काम कर सकते हो इस TV में तो अगर आपको ऐसा TV चाहिए जो mobile से control हो जाए 100% तो कहीं न कहीं OnePlus की ये TV आपके लिए सबसे best होने वाली है दोस्तों बढ़ते हैं लिस्ट में दूसरे नंबर पर तो यहाँ पर दूसरे नंबर पर है वी यू की cinema TV 43 इंच आपको पता है कि वी यू की जो TV होती है वो display के मामले में सबसे अच्छी माने जाती है तो यह budget segment में दोस्तों यह TV आती है जिसका resolution है 1920x1080 pixel का और यह भी full HD TV है 4K TV दोस्तों यह नहीं है इसमें आपको A grade की LED पैनल मिल जाती है आपको सबको पता है दोस्तों कि वी यू TV की जो display होती है उसमें किसी भी तरह की कमी नहीं होती है इस TV को भी आप as a monitor use कर सकती हूँ कोई problem आपको नहीं आएगी और प्रेटिंग सिस्टम की बात करें तो Android 9 out of the box आपको देखने को मिल जाएगा और इसमें भी आपको software updates मिलता रहेगा इस speaker दोस्तों आपको यहाँ पर 24 Watt का मिल जाता है storage की बात करें तो 1 GB की रहे हैं 8 GB की इंटेरर मेमोरी आपको देखने को मिल जाती है और connectivity के सारे ही ports आपको इस TV में देखने को मिल जाएगे वैसे दोस्तों आपको बता दूँ कि इन सभी TVs की best buy link आपको मिल जाएगी वीडियो description box में तो अगर आपको check out करना है तो description box को आप जरूर check करिएगा दोस्तों लिस्ट में तीसरे नंबर पर Mi TB है Mi TB 4x43 इसके resolution की बात करें तो android 9.5 out of the box आपको देखने को मिल जाएगा इस TV में आपको 20 watt का speaker देखने को मिल जाता है और अगर storage की बात करें तो 2 GB की RAM है 8 GB का आपको internal memory देखने को मिल जाती है और connectivity की सारे ही ports आपको Mi TB 4x में देखने को मिल जाएगे तो इस दोस्तों इस TV की कुछ खास बाते हैं कि आपको regular software update मिलता रहेगा और ये दोस्तों TV एक mobile friendly भी है तो mobile से भी इस TV को control वगरा कर सकते हो अब दोस्तों बढ़ते हैं लिस्ट में तीसरे नंबर की तरब तो तीसरे नंबर पर है Realme की 43 inch की TV जो अभी कुछ महीने पहले ही इंडिया में लाउंच होई है अगर बात करें इसके resolution की तो इसमें 1920x1080 pixel का आपको resolution मिल जाता है और ये full HD TV है 4K TV दोस्तों ये नहीं है इसमें आपको एक अच्छी display वगरा देखने को मिल जाती है और connectivity के सारे ही ports आपको इस TV में देखने को मिल जाएंगे तो Realme की तरब से दोस्तों ये आने वाले TV काफी सही है तो आप इसकी तरब भी जा सकते हो अब बढ़ते हैं लिस्ट में दोस्तों पांचवए नंबर की तरब जो सबसे लास्ट TV है ये दोस्तों एक नई कंपनी आप बोल सकते हो हाइसेंस जो भी कुछ दिन पहले ही आप बोल सकते हो इंडिया में आई है और इसके जो TV हैं वो भी काफी आप पॉपलर हो रखे हैं ये TV दोस्तों 43 इंच की है जिसका रेजलूशन है 19201080 पिक्सल का इसमें भी आपको एक अच्छी डिस्प्लेय अगरा देखने को मिल जाती है और इस TV में दोस्तों आपको Android 9 Pie आउट अफ दी बॉक्स आपको देखने को मिल जाएगा और इस स्पीकर की बात करें तो आपको 24 वाट का स्पीकर देखने को मिल जाता है स्टोरेज की बात करें तो वन जीबी ग्रैम है एट जीबी के इंटरर मेमोरी मिलती है और कनेक्टिविटी के सारे ही पोर्स आपको इस TV में देखने को मिल जाएगे जो पहले नंबर के टीबी है वो सबसे अच्छी है लिस्ट में जो पांचवाई नंबर के टीबी है वो सबसे आप लोवेस्ट बोल सकते हो तो इसे सबसे आप डिसिजन ले सकते हो